हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं कंप्यूटर सामान्य ज्ञान यानी कि कंप्यूटर मॉक टेस्ट लगा रहे हैं कंप्यूटर जीके के। तो अभी तक हम लोग आपके 8 टेस्ट खत्म कर चुके हैं, ये आपका 9वां टेस्ट है। याद रखिए, अगर आपने कंप्यूटर सामान्य ज्ञान को डिटेल से इसके चैप्टर वाइज चैप्टर नहीं पढ़े हुए तो पढ़ सकते हैं, और हमारी तरफ से भी कंप्लीट किए गए हैं तो वो कंप्लीट कंप्यूटर क्लासेस के नाम से जो आपकी प्ले लिस्ट सूची है उसमें डले हुए हैं सभी आपके लेक्चर। याद रखिए, अगर वो सभी चैप्टर प्लस जो हम लोग मॉक टेस्ट लगा रहे हैं इन्हें आप लोग कवर कर लेते हो तो इसके बाद कंप्यूटर सामान्य ज्ञान के लिए कहीं भटकने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर चाहे आपका लिखित में आए क्वेश्चन, फिर चाहे ऑब्जेक्टिव रूप में आए, सभी परीक्षाओं में आप आंसर उनका देने की स्थिति में होंगे। तो चलिए हम लोग 9वें टेस्ट का पहला क्वेश्चन देखते हैं। प्रिंट के लिए कौन सा मेन्यू सेलेक्ट किया जाता है? प्रिंट के लिए कौन सा मेन्यू सेलेक्ट किया जाता है? तो ये आपका फाइल। क्या है? फाइल। एक में क्या है? सी। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, उपयोगकर्ता डॉक्यूमेंट को जो नाम देता है उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? File name. क्या है? फाइल नेम कहते हैं। ए ऑप्शन सही है आपका। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। विद्यमान डॉक्यूमेंट को परिवर्तित करना डॉक्यूमेंट की कहलाता है, क्या कहलाता है? एडिटिंग। तीसरे में आपका बी होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। कट, कॉपी और पेस्ट करने के लिए कौन सा मेन्यू सेलेक्ट किया जाता है? कट, कॉपी और पेस्ट करने के लिए कौन सा मेन्यू सेलेक्ट किया जाता है? तो ये आपका एडिट। 4 में आपका डी। ठीक है। पांचवा क्वेश्चन है हमारा, एक्सेल में एक्टिव सेल के कंटेंट्स को कौन डिस्प्ले करता है? तो ये आपका फॉर्मूला बार। क्वेश्चन नंबर 5 में आपका सी ऑप्शन सही है।
चलते हम लोग क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ। समग्र डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किसे प्रयुक्त किया जा सकता है? Control plus A। छठवें में क्या होगा? ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन है 7, शब्द संसाधन में डॉक्यूमेंट के भीतर टेक्स्ट को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने को क्या कहते हैं? कट एवं पेस्ट। 7 में क्या होगा? सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा आपका। 8, नए नाम सहित या नए लोकेशन पर किसी विद्यमान फाइल को सेव करने के लिए आपको कमांड का प्रयोग करना चाहिए। सेव एज क्या होगा? 8 में आपका सी होगा। क्वेश्चन है हमारा 9, क्या है? माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल डॉक्यूमेंट में से प्रत्येक सेल अपने एड्रेस को से रेफर किया जाता है, जो है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल डॉक्यूमेंट में से प्रत्येक सेल अपने एड्रेस से रेफर किया जाता है, जो है सेल का रो और कॉमन लेवल। 9 में आपका डी होगा। 10, रिलेशनल डेटाबेस में यह एक डेटा स्ट्रक्चर है जो एक सिंगल टॉपिक संबंधी इंफॉर्मेशन को पंक्ति और कॉलम में ऑर्गेनाइज करता है। टेबल। 10 में क्या होगा? डी। चलते हैं 11 की तरफ। कंट्रोल प्लस होम की के प्रयोग से कर्सर डॉक्यूमेंट के में पहुंच जाता है, आरंभ में पहुंच जाता है। 11 में सी होगा। क्वेश्चन है 12, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक एप्लीकेशन टूल है। क्या है? एक एप्लीकेशन टूल है। 12 में आपका ई ऑप्शन सही होगा।
13, स्प्रेडशीट्स में डेटा कैसे ऑर्गेनाइज होता है? स्प्रेडशीट में डेटा कैसे ऑर्गेनाइज होता है? तो 13 में आपका पंक्ति एंड स्तंभ। 13 में क्या होगा? डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन हमारा 14, कटिंग और पेस्टिंग के साथ काटी गई मद अस्थायी रूप से स्टोर की जाती है। क्लिपबोर्ड, कहाँ? क्लिपबोर्ड में। 14 में आपका ई ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। तो चलते हैं हम 15 क्वेश्चन की तरफ। क्या है? टेक्स्ट स्टाइल, अलाइनमेंट और साइज को चेंज करने के बटन निम्नलिखित में से कौन सा डिस्प्ले करता है? Formatting tool bar. 15 में आपका डी, टेक्स्ट स्टाइल, अलाइनमेंट और साइज को चेंज करने के बटन फॉर्मेटिंग टूल बार में डिस्प्ले करता है। ठीक है। क्वेश्चन है 16, डेटा को लॉजिकल सीक्वेंस में व्यवस्थित करने को कहा जाता है। Set sorting, C option सही है, सॉर्टिंग कहा जाता है। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ। डॉक्यूमेंट के अपीयरेंस को चेंज करने से संबंधित वर्ड प्रोसेसिंग टास्क को कहते हैं, क्या कहते हैं? फॉर्मेटिंग। 17 में आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन है 18, किसी विद्यमान डॉक्यूमेंट को अलग नाम सहित सेव करने के लिए आप क्या करेंगे? सेव एज कमांड को प्रस्तुत करेंगे। 18 में बी होगा। 19, टेक्स्ट की पंक्ति के आरंभ में जाने के लिए कुंजी या की दबाई जाती, कौन सी की है? होम, होम की दबाई जाती है। 19 में आपका ए होगा। ठीक है। क्वेश्चन है 20, वर्ड में टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग करते समय किस ग्रुपिंग में कार्य किया जाता है? तो 20 में आपका सी होगा, कैरेक्टर्स, सेक्शंस और पैराग्राफ्स। 20 में सी।
क्वेश्चन हमारा 21 क्या है? नीचे जो दिए गए सभी पद स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर से संबंधित हैं, सिवाय किसके सिवाय? वायरस डिटेक्शन के सिवाय। क्या होगा इसमें? डी। 21 में आपका डी होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ। वर्ड प्रोसेसिंग, स्प्रेडशीट और फोटो एडिटिंग के उदाहरण हैं। किसके उदाहरण हैं? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के। 22 में आपका ए ऑप्शन सही होगा। 23, MS access में एक टेबल में प्राइमरी कीज होती हैं। एक। 23 में आपका ए ऑप्शन सही होगा। 24, सेल दो या अधिक सेल को कंबाइन कर एक सिंगल सेल बनाता है। मार्जिन। 24 में आपका बी होगा। 25, वर्कशीट पर क्षितिज और ऊर्ध्वाधर लाइनें होती हैं, उन्हें कहते हैं, क्या कहते हैं? Grid lines. 25 में आपका डी होगा। 26, स्लाइड लेआउट चुनने के लिए का उपयोग किया जाता है। Layout gallery. 26 में आपका सी होगा। 27, सेव्ड डॉक्यूमेंट को कहा जाता है फाइल। क्या कहा जाता है? फाइल कहा जाता है। 28, एक कॉलम टेक्स्ट समानता किस तरह एलाइन होता है? लेफ्ट। 28 में आपका क्या होगा? डी। 29, वर्ड में सेंटर सेलेक्टेड टेक्स्ट के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट क्या है? Ctrl+E। 29 में क्या होगा आपका? ई ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलते हैं 30 क्वेश्चन की तरफ।
निम्नलिखित में से कौन एक्सेस डेटाबेस ऑब्जेक्ट है? Table form, queries report, micromodule, ये सभी। तो क्या होगा 30 में? डी होगा, ये सभी। 31, एक्सेल विंडो का कौन सा क्षेत्र मान एवं सूत्र रखता है? Formula bar. 31 में आपका सी होगा। 32, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का एक उदाहरण है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का। 32 में क्या होगा? सी। 33, संख्याओं की और सांख्यिकी की गणनाएं करने के लिए सबसे उपयुक्त सॉफ्टवेयर निम्नलिखित में से कौन सा है? स्प्रेडशीट। क्या है? स्प्रेडशीट। 33 में आपका डी होगा, ठीक है। 34, सभी वर्ड डॉक्यूमेंटों के लिए डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन क्या होता है? 34 .doc। 34 में क्या होगा आपका? डी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 35 की तरफ। फाइल एक्सटेंशन किसके लिए इस्तेमाल होते हैं? फाइल टाइप को आइडेंटिफाई करने के लिए। 35 में क्या होगा? डी। 35 में क्या होगा? डी। 36, टेक्स्ट हाईलाइट करके एडिट कॉपी क्लिक करने पर क्या होता है? टेक्स्ट डॉक्यूमेंट से कॉपी होकर क्लिप बोर्ड पर रखा जाएगा। 36 में आपका ए होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 37 की तरफ। एक्सेल में फाइल खोलने और बंद करने के लिए किस बार का प्रयोग किया जा सकता है? टाइटल। 37 में क्या होगा? सी।
38, हेल्प मेन्यू किस बटन पर उपलब्ध होता है? स्टार्ट। 38 में क्या होगा आपका? बी। 39, टेक्स्ट को बनाने के लिए Ctrl+B click कीजिए। बोल्ड। टेक्स्ट को बोल्ड बनाने के लिए Ctrl+B click कीजिए। तो 39 में क्या होगा? डी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 40 की तरफ। डॉक्यूमेंट क्रिएट करने के लिए आप फाइल मेनू पर कमांड का प्रयोग करते हैं। न्यू। 40 में क्या होगा? सी। 41, वर्ड डॉक्यूमेंट के किस तत्व को रंग में मिलाया जा सकता है? सभी तत्व को। 41 में आपका सी होगा। 42, मेन्यू में की सूची होती है, कमांड्स की सूची होती है। 42 में क्या होगा आपका? ए। 43, डॉक्यूमेंट को एडिट करने का अर्थ है जिस डॉक्यूमेंट को आपने बनाया है उसे पढ़ना और फिर गलतियों को सही करना। 43 में क्या होगा? ए ऑप्शन सही होगा। कल चलते हैं हम लोग 44 क्वेश्चन। यह एक्सेल में एक फंक्शन कैटेगरी नहीं है। यह एक्सेल में एक फंक्शन कैटेगरी नहीं है। क्या नहीं है? फाइनेंशियल। फाइनेंशियल। 44 में क्या होगा आपका? सी। 45, एक्सेल में यह एक प्री रिकॉर्डेड फॉर्मूला है जो जटिल गणनाओं के लिए शॉर्टकट प्रदान करता है। फंक्शन। 45 में क्या होगा? सी।
46, वर्ड में रिप्लेस ऑप्शन पर उपलब्ध है। 46 में क्या होगा? एडिट मेन्यू, यानी कि सी ऑप्शन सही होगा 46 में। ठीक है, चलते हैं हम लोग 47 क्वेश्चन की तरफ। वर्ड में पेज मार्जिन कैसे बदला जाता है? रूलर पर मार्जिन सीमाओं को डेक करके। 47 में आपका सी ऑप्शन सही है। 48, वर्ड में किस शब्द पर क्लिक किया जाए तो वह सेलेक्ट हो जाता है? क्या हो जाता है? सेलेक्ट हो जाता है दो बार। 48 में क्या होगा? बी। 49, क्या है 49? वर्ड में पिछले एक्शन को रिवर्स करने के लिए, वर्ड में पिछले एक्शन को रिवर्स करने के लिए अनडू कमांड का प्रयोग करें। क्या है? बी ऑप्शन सही है 49 में। ठीक है, क्वेश्चन है हमारा 50, टेक्स्ट में आपकी पोजीशन कौन दिखाता है? कर्सर। 50 में क्या होगा? बी। 50 में आपका बी ऑप्शन सही होगा। 51, यदि आप चाहते हो तो प्रिंट प्रीव्यू उपयोगी होता है। प्रिंट होने पर डॉक्यूमेंट कैसा दिखेगा देखना। 51 में आपका ई ऑप्शन सही होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 52 की तरफ। जब इस पर चार्ट रखा जाए तो यह काफ़ी बड़ा होता है और इस पर कोई डेटा नहीं होता है। जब इस पर चार्ट रखा जाए तो यह काफ़ी बड़ा होता है और इस पर कोई डेटा नहीं होता है। इसमें क्या होगा 52 में? Chart sheet. 52 में होगा आपका ए ऑप्शन सही होगा। ठीक है, 53 है हमारा बराबर B1 upon B2 plus B3। Formula में सही प्रेसिडेंस निम्नलिखित में से कौन सा है? तो 53 में आपका जोड़ने के बजाय अधिक प्रेसिडेंस भाग को दें। 53 में आपका क्या होगा? डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा।
54, वर्ड में स्टाइल्स का प्रयोग, वर्ड में स्टाइल्स का प्रयोग डॉक्यूमेंट को फॉर्मेट करने के लिए किया जाता है। 54 में आपका डी होगा। 54 में क्या होगा? डी ऑप्शन सही होगा। 55, कर्सर की मौजूदा स्थिति के बाईं ओर कि एक कैरेक्टर को डिलीट करने के लिए किस कुंजी का प्रयोग किया जाता है? 55 में होगा आपका बैक स्पेस। ये क्या होगा? ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। 56, वर्ड में जब पैराग्राफ को इंडेंट किया जाता है तो पेज पर मार्जिन बदल जाता है। 56 में क्या होगा आपका? बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। फिर आपका 57 क्वेश्चन, सेल में एक फॉर्मूले का परिणाम होता है। जो आपका सेल होता है इसमें एक फॉर्मूले का परिणाम होता है, तो इसमें होगा आपका रेंज। क्या होगा? रेंज। सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। 57 के बाद 58, एक्सेल में प्री प्रोग्राम्ड फॉर्मूले का एक अन्य नाम है, क्या है इसमें? फंक्शन। क्वेश्चन नंबर 58 में आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। फिर है आपका 59, क्या है 59? दाएं मार्जिन का एक ट्रैक रखने वाली विशेषता कहलाती है। ये कहलाती है आपकी red right, red right. E option सही है इसमें। 60, डॉक्यूमेंट की शीर्षक, पेज नंबर जैसी सूचना को डिस्प्ले करने के लिए निम्न में से किस ऑप्शंस का प्रयोग किया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर 60 में भी आपका ई होगा, हेडर एवं फुटर।
क्वेश्चन है आपका 61, डॉक्यूमेंट के टेक्स्ट को दाएं और बाएं दोनों हाशियों पर कौन सी जस्टिफिकेशन अलाइन करती है? जस्टिफाइड। क्या होगा 61 में? बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन है हमारा 62, वह कौन सी विशेषता है जिससे स्क्रीन पर डॉक्यूमेंट के किसी भाग को देखा जा सकता है? स्क्रॉलिंग। 62 में आपका सी होगा। क्वेश्चन है 63, किस खास विशेषता के माध्यम से एक्सेल डेटा के परिणामों की डायनामिकली गणना पर पाते हैं? कैसे कर पाते हैं? फार्मूला एवं फंक्शन। 63 में आपका ई ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन है हमारा 64, स्पेल चेक निम्न में से किस गलती का पता लगाएगा? Today is a rainy a day. 64 B option सही होगा। 65, एक्सेल में जब किसी सेल या फिर सेलों की रेंज में कंटेंट और एट्रीब्यूट को मेन्यू का प्रयोग करके इरेज करना हो तो उपयोक्ता यानी कि यूजर को क्या करना होगा? सेल सेलेक्ट एडिट चुनें और उसके बाद क्लियर सेलेक्ट करें, यानी कि 65 में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। 66, यदि एक्सेल वर्कशीट को पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में इस्तेमाल करने के लिए लिंक करना हो तो निम्न को क्लिक करना चाहिए। Edit paste special. 66 में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। 67, वर्ड डॉक्यूमेंट में वाक्य के लिए फॉन्ट का चुनाव करना हो तो फॉर्मेट मेन्यू में फॉन्ट सेलेक्ट करें। क्वेश्चन नंबर 67 में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा।
क्वेश्चन है हमारा 68, किसी डॉक्यूमेंट में कोई वाक्य डिलीट करने के लिए आप किसका प्रयोग करेंगे? हाइड, हाईलाइट एंड डिलीट का। 68 में आपका डी होगा। 69, वर्ड डॉक्यूमेंट में पेज ब्रेक इंसर्ट करने के लिए निम्न विकल्प का प्रयोग किया जाएगा। Insert and break. 69 में आपका ई होगा। 70, एक्सेल में सेल की पहचान निम्न में से कौन करता है? एड्रेस। 70 में आपका डी है। क्वेश्चन है हमारा 71, एक्सेल में बहुत सी वर्कशीटों को सेलेक्ट करने के लिए सीट टैब को क्लिक करते समय निम्न कुंजी का प्रयोग भी किया जाना चाहिए। कंट्रोल का। 71 में आपका सी होगा। 72, वर्ड प्रोसेसर का श्रेष्ठ उपयोग किसके लिए होगा? कहानी टाइप करने के लिए। 72 में आपका सी होगा। 73, वर्कबुक का एक कलेक्शन है। 73 में आपका पेज सेटअप। 73 में क्या होगा आपका? ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 74 की तरफ। क्या है क्वेश्चन नंबर 74? एक्सेल विंडो के बॉटम में दिखते हैं। सीट टैब, सीट टैब 74 में आपका ए है। 75, वर्ड में कॉलम डेटा बनाने के लिए आपको क्या करना होगा? जब तक कर्सर इच्छित स्थान पर ना पहुंच जाए तब तक स्पेस बार दबाएं। 75 में आपका डी होगा।
76, जब हम डॉक्यूमेंट में स्क्रॉल करते हैं मूव नहीं होता है, इंसर्शन पॉइंट मूव नहीं होता है। क्या होगा 76 में आपका डी। क्वेश्चन है 77, फॉर्मेट के उस सेट को क्या कहते हैं जिसका एक नाम होता है और उसे सेलेक्ट करने किए गए टेक्स्ट पर तेजी से अप्लाई किया जा सकता है। 77 में आपका स्टाइल क्या होगा? बी, बी ऑप्शन सही होगा। 78, ऑप्शन का प्रयोग करते हुए एक ही समय में पूरा पेज या कई सारे पेज दिखाए जा सकते हैं। जूम। 78 में भी आपका सी होगा, ठीक है। 78 में क्या होगा? सी। 69, माउस को मूव करने पर पिक्चर मूव हो जाए तो उसे कहते हैं पॉइंटर। 79 में आपका सी होगा। 79 में क्या होगा? सी। 80, क्या है 80? एक्सेल की एक रो में इंसर्शन पॉइंट को पहले सेल में मूव करने के लिए कुंजी प्रेस करें। होम। 80 में क्या होगा? सी। 81, कौन सी विशेषता टॉप और बॉटम मार्जिन को एडजस्ट करती है ताकि छपे हुए पेज पर टेक्स्ट वर्टिकली सेंटर में हो? देख लीजिए एक बार फिर से, कौन सी विशेषता टॉप और बॉटम मार्जिन को एडजस्ट करती है ताकि छपे हुए पेज पर टेक्स्ट वर्टिकली सेंटर में हो? तो 81 में आपका वर्टिकल सेटिंग, ई ऑप्शन सही होगा। क्या होगा? ई ऑप्शन सही होगा। 82, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को बनाने, एडिट करने, फॉर्मेट करने, स्टोर करने, स्ट्रिप करने और प्रिंट करने के लिए कुल मिलाकर एक शब्द कौन सा है?
Word processing. 82 में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। 83, पावर पॉइंट में हेडर एवं फुटर बटन इंसर्ट टैब के किस ग्रुप में ढूंढे जा सकते हैं? तो ये आपकी टेक्स्ट ग्रुप। 83 में आपका सी होगा। 84, स्लाइड प्रेजेंटेशन की एक ट्रैपिकल स्लाइड में शामिल नहीं होगा। Full motion video. 84 में आपका डी होगा। 85, पेस्ट स्पेशल ऑप्शन ढूंढने के लिए पावर पॉइंट के टैब पर क्लिपबोर्ड समूह का प्रयोग किया जाता है। होम। 85 में आपका ई होगा। 86, थंबनेल के रूप में कौन सा पावर पॉइंट व्यू प्रेजेंटेशन की प्रत्येक स्लाइड डिस्प्ले करता है और स्लाइड्स रीअरेंज करने के लिए उपयोगी है? Slide sorter. 86 में आपका ए होगा। ठीक। 87, control plus up UP arrow cursor को मूव करता है वन पैराग्राफ पर, वन पैराग्राफ अप। 87 में आपका बी है। ठीक है। 88 मिसप्रिंट हो गया, चलिए ठीक, आगे बढ़ते हैं। 89 क्या है? कंट्रोल प्लस F12 के उपयोग से खुलता है।
Open open dialog box. 89 में क्या होगा आपका? डी। 90, एक डॉक्यूमेंट को कितने प्रकार से सेव किया जा सकता है? 3 प्रकार से। ई में क्या होगा? सॉरी 90 में क्या होगा? ई। 91, डॉक्यूमेंट में गणितीय चिन्हों एवं सूत्रों को इंसर्ट करने की सुविधा निम्नलिखित में से कौन देता है? सिंबल। 91 में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्वेश्चन है हमारा 92, एक ऑटो करेक्ट एंट्री में एक सिंबल या अनेक लाइनों में के टेक्स्ट को बदलने के लिए वर्ड डॉक्यूमेंट में सबसे पहले सिंबल को इंसर्ट करें या टेक्स्ट को टाइप करें। इसके बाद टेक्स्ट या सिंबल को सिलेक्ट करें और ऑटो करेक्ट डायलॉग बॉक्स में जाएं। 92 क्वेश्चन में आपका सी होगा। 93, मेन्यू चेक स्पेलिंग के ऑप्शन की सुविधा उपलब्ध कराता है। फॉर्मेट। 93 में आपका सी होगा। 94, स्लाइड ट्रांजिशन है, क्या है? स्लाइड ट्रांजिशन है एक स्लाइड शो। एक स्लाइड शो में एक स्लाइड को इंट्रोड्यूस करने के लिए स्पेशल इफेक्ट्स का प्रयोग। क्या होगा? डी ऑप्शन सही होगा 94 में। ठीक है, फिर है आपका 95, प्रेजेंटेशन में एक नई स्लाइड को इंसर्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किसे प्रेस करना होगा? तो 95 में आपका Ctrl+M। क्या होगा 95 में? बी ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन है हमारा 96, वर्ड का वह फीचर जो स्पेस की मात्रा को कैरेक्टर के निश्चित कॉम्बिनेशन के बीच स्वतः एडजस्ट कर देता है, जिसके चलते समस्त वर्ड समान रूप से स्पेस्ड दिखाई पड़ते हैं, कहा जाता है। क्या कहते हैं इन्हें? इन्हें कहते हैं कर्निंग। 96 में आपका बी होगा।
97, MS word screen के रूलर पर उपलब्ध नहीं है। Centre indent. 97 में आपका ए होगा। 98, निम्नलिखित में से किसका उपयोग वर्ड एप्लीकेशंस को क्लोज करने के लिए नहीं किया जा सकता है? File close. क्या होगा? 98 में बी होगा आपका। क्वेश्चन है हमारा 99, एक्सेल वर्कबुक अंतर्विष्ट करता है। वर्कशीट और चार्ट। 99 में आपका सी होगा। ठीक है। क्वेश्चन है हमारा 100, एक्सेल सीट में फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को हमेशा देखते रहने, यहाँ तक कि जब आप सीट के अंत में स्क्रॉल कर रहे हो, क्या करना होगा? Freeze row freeze column option का उपयोग। फ्रीज रो और फ्रीज कॉलम ऑप्शन का उपयोग। 100 में आपका डी होगा। 101, वर्कशीट का डिफॉल्ट हो हेडर इनमें से कोई नहीं है। 101 में आपका ई होगा। चलते हैं तो 102 क्वेश्चन की तरफ। क्या है 102? डॉक्यूमेंट में पिक्चर या फिर टेक्स्ट जोड़ने या रखने के लिए प्रयोग होता है। इंसर्ट। 102 में आपका डी होगा। 103, एक एक्सेल वर्कशीट का नाम बदलने के लिए वर्कशीट टैब पर डबल क्लिक करें और एक नया नाम टाइप करें। 103 में आपका ई होगा। 4, वर्कशीट का बेसिक यूनिट किसमें आप स्केल में डेटा इंटर करते हैं उसे कहते हैं सेल। 104 में भी आपका बी होगा। 104 में क्या होगा? बी। 105, वर्ड डॉक्यूमेंट में एक पैराग्राफ को एक स्थान से दूसरे स्थान में ले जाने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाना चाहिए?
Cut and paste. 105 में आपका बी होगा। 105 में क्या होगा? बी। 106 पेज पर कितने मार्जिन होते हैं? 4। कौन कौन से? Top, bottom, right, left. 106 में आपका बी होगा। 107 एक्सेल में दो सेलों को एक सेल में मिलाने के परिचालन को कहते हैं मर्ज सेल्स। 107 में आपका बी होगा। 108 डॉक्यूमेंट में शब्द को ढूंढने और सही करने के लिए उपयोगकर्ता कमांडों का प्रयोग कर सकता है। फाइल एवं रिप्लेस। 8 में आपका क्या होगा? सी। 9 MS Outlook क्या है? Personal information manager, email communication software. तो इसमें आपका होगा डी, यानी कि बी और सी ऑप्शन दोनों सही। 10 निम्न में से ईमेल क्लाइंट कौन सा है? निम्नलिखित में से ईमेल क्लाइंट कौन सा है? Microsoft Outlook. 110 में आपका बी होगा। 111 MS Outlook में की सुविधा उपलब्ध है? नोट मेकिंग और जर्नल। इसमें होगा आपका बी और सी, यानी कि डी ऑप्शन सही होगा। 111 में डी। तो ये था आपका 9वां टेस्ट। कौन सा? 9वां टेस्ट। अगली क्लास में हम लोग बात करेंगे 10वें टेस्ट के बारे में, ठीक है।